दोस्तों, हम लोग University Wits में अभी तक मार्लो और लिली की बात कर चुके थे। आज हम बात करेंगे Robert greene की। Robert greene ने ऐसा कोई कल्ट वर्क नहीं लिखा है जो बहुत ही ज़्यादा फेमस हो। ये बस अपने पैम्पलेट से शेक्सपियर पर अटैक करने के लिए फेमस है। इनका जो सबसे फर्स्ट वर्क था वो था Mammalia, a mirror for ladies of England. ये 1583 का वर्क था जिसे लॉर्ड डर्सी ऑफ नॉर्थ को डेडिकेट किया गया था। देखो, ग्रीन ने कुछ रोमांस भी लिखे हैं, जैसे, जैसे Pandosto, a triumph of time, 1588 का वर्क है। ऐसा कहा जाता है कि इस वर्क से इंस्पिरेशन लेकर शेक्सपियर ने विंटर्स टेल को लिखा था। लेकिन फ़र्क सिर्फ इतना था कि Robert greene के वर्जन में आपको डार्क एलिमेंट्स ज़्यादा मिलेंगे। जैसे एक सुसाइड का सीन था जिसे शेक्सपियर ने अपने वर्जन से हटा दिया था। शेक्सपियर की एक्टिंग स्किल्स के लिए इन्होंने एक टर्म का यूज़ किया था, शेक सीन, कि ये एक्टर है, ये ड्रामा कैसे लिख रहा है। इन्होंने शेक्सपियर को एक अपस्टार्ट क्रो भी बोला था, क्योंकि उस वक्त शेक्सपियर ने अपने करियर की शुरुआत ही की थी। एक ऐसा कौवा जो हमारे पंख लगाकर उड़ रहा है। इन्होंने एक फेमस वर्स भी लिखी है, अ मेडन्स ड्रीम, 1591। ये वर्क इन्होंने सर विलियम हैटन की वाइफ लेडी एलिजाबेथ हैटन को डेडिकेट किया है। देखो, Robert greene को पढ़ते वक्त आपको एक बहुत ही फेमस पैम्पलेट का नाम याद रखना है, गॉड्स वर्थ ऑफ विट। इसी में उन्होंने शेक्सपियर पर कमेंट किए थे। इन्होंने शेक्सपियर के प्ले हेनरी सिक्स्थ में से एक लाइन उठाई थी, मैंने आपको पहले एक वीडियो में बता चुका हूँ, a tiger's heart wrapped in a woman's hide. इस लाइन का यूज़ किया था इस पैम्पलेट में, इसको भी ध्यान रखना। मैं आपको इनके सारे इंपॉर्टेंट प्लेस के नाम बताता हूँ, नोट करना। Friar Bacon and Friar Bungay, ये 1590 का वर्क है। History of Orlando 1590, a looking glass for London and England, ये वर्क इन्होंने थॉमस लॉज के साथ में लिखा था, कोलैबोरेशन में ऐसा कहा जाता है, जो कि एक मॉरलिटी प्ले है। फोर्थ है Scottish history of James the fourth 1590, the comical history of Alphonsus 1590। ये पांचों वर्क्स के नाम याद रखना। अब बात करते हैं जॉर्ज पील की। ये एक ट्रांसलेटर थे दोस्तों। ऐसा कहा जाता है कि इन्होंने शेक्सपियर के वर्क टाइटस एंड्रोनिकस में कोलैबोरेट किया था। इनके बारे में सिर्फ इतना ही नोट करो कि इनके प्लेज कौन-कौन से थे। देखो, John Lyly के टाइम से ये प्लेज लिखा करते थे, मतलब काफ़ी पुराने ड्रामेटिस्ट थे। इनका एक प्ले था the arrangement of Paris 1584 का, जिसको लिली के ग्रुप चिल्ड्रन एंड चैपल ने क्वीन एलिजाबेथ के सामने परफॉर्म किया था 1581 में। फिर 1584 में इसको प्रिंट करवाया गया। फिर एडवर्ड फर्स्ट 1593 का प्ले जो किंग एडवर्ड की कहानी बताता है। देखो, शेक्सपियर ने इन सब की हिस्ट्री प्लेस से अपने हिस्ट्री प्लेस के लिए मटेरियल उधार लिया था, तो आप सारे प्लेस को नोट करते हुए चलो। लगता है आपसे किसी एग्जाम में पूछ लिया जाए कि शेक्सपियर ने अपने इस प्ले का मटेरियल किस प्ले से उठाया था, और एक प्ले है the old wives tale. ये वर्क इनका मास्टरपीस सटायर है दोस्तों उस एज का। और इसी प्ले में उन्होंने अपना play within a play, play within a play के डिवाइस को यूज़ किया था। प्ले के अंदर प्ले चलता है, जैसे शेक्सपियर के हैमलेट के अंदर, स्पेनिश ट्रेजेडी के अंदर प्ले विद इन अ प्ले चलता है, प्ले के अंदर प्ले चलता है। बात करते हैं थॉमस लॉज की। ग्रीन ने जो Groats Worth of Wit pamphlet लिखा था, उसमें यंग जुवेनल का जो कैरेक्टर था वो लॉज के लिए ही कहा था, थॉमस लॉज के लिए। इन्होंने एक इंपॉर्टेंट वर्क लिखा है अ मार्गरेट ऑफ अमेरिका। लॉज का मोस्ट इंपॉर्टेंट वर्क है, मोस्ट इंपॉर्टेंट रोमांस। देखो लॉज के लिए आपको सबसे इंपॉर्टेंट फैक्ट ये ध्यान में रखना है कि रोसलिंड नाम का एक प्ले लिखा था इन्होंने। इस वर्क से शेक्सपियर ने अपने play as you like it का मटेरियल उधार लिया। एक वर्क लिखा है स्केल्स मेटामॉर्फोसिस। इस वर्क से वीनस एंड एडोनिस जो शेक्सपियर ने लिखा था उसके सोर्स उधार लिए थे इन्होंने। नेक्स्ट है Thomas Nashe. इन्होंने अनफॉर्चुनेट ट्रैवलर नाम का एक वर्क लिखा है जिसका दूसरा नाम है the life of Jack Wilton. ये एक पिकारेस्क नोवेल का अच्छा एग्जाम्पल है, इंग्लिश लैंग्वेज की first picaresque novel. The anatomy of absurdity इन्हीं का वर्क है दोस्तों। बाकी Christopher Marlowe के साथ में डीडो नाम का वर्क तो लिखा ही था, मैंने आपको पहले भी बता चुका हूँ। इनका एक ही वर्क है जो हमें ध्यान में रखना है, मैंने आपको बता दिया, the life of Jack Welton, unfortunate traveller. Next है Thomas kyd. देखो इनको लास्ट में इसलिए रखा जाता है क्योंकि ये इन दोनों यूनिवर्सिटीज़ में से, ऑक्सफोर्ड और कैम्ब्रिज दोनों में से किसी से भी पास आउट नहीं थे, लेकिन मार्लो के बाद सबसे इंपॉर्टेंट यही है। इन्होंने स्पेनिश ट्रेजेडी नाम का एक वर्क लिखा है, इसलिए काफ़ी लंबे टाइम तक तो मालूम ही नहीं था कि इस वर्क को लिखा किसने था। 1773 में थॉमस हॉकिंस नाम का एक बंदा था, उसने पता किया कि Thomas kyd ने स्पेनिश ट्रेजेडी को लिखा होगा। बाकी काफ़ी लंबे टाइम से तो पता ही नहीं था। मर्चेंट टेलर स्कूल में एडमंड स्पेंसर और थॉमस लॉज के साथ में ये पढ़े थे, लेकिन यूनिवर्सिटी तक गए थे या नहीं गए थे इस बात के हमें कोई सोर्स नहीं मिलते हैं। बहुत ही फेमसली द स्पेनिश ट्रेजेडी में इन्होंने play within a play, play के अंदर प्ले वाले कॉन्सेप्ट को यूज़ किया था। इसके अलावा इनका एक प्ले है कॉर्नेलिया, जिसकी सेटिंग रोम में रखी गई है। ऐसा कहा जाता है दोस्तों कि शेक्सपियर ने हैमलेट के मटेरियल को इसी प्ले से उठाया है। फर्स्ट टाइम इन्होंने इस प्ले में रिवेंज ट्रेजेडी की थीम को फॉलो किया था। बाद में शेक्सपियर ने उसी प्लॉट को उठा के थोड़ा मॉडिफाई करके रिवेंज ट्रेजेडी की थीम को फॉलो किया था अपने हैमलेट में। देखो इस प्ले में जो मेन कैरेक्टर है हेरोनिमो, उस कैरेक्टर का रेफरेंस बेन जॉनसन ने अपने वर्क सिंथियाज रेवल और every man in his humour में दिया है। साथ ही साथ टी एस एलियट जो ट्वेंटी सेंचुरी के फेमस क्रिटिक थे, उन्होंने the waste land में भी इस प्ले का रेफरेंस दिया है। अब नेक्स्ट वीडियो में हम लोग एडमंड स्पेंसर से जुड़े फैक्ट्स को डिस्कस करेंगे। फिलहाल आज की इस वीडियो में बस इतना ही।